आज से मैं आपको अगले तीन चार दिन तक रोज़ एक वीडियो देने वाला हूँ। वीडियो बहुत छोटी छोटी होंगी और अलग अलग विषय पर होंगी जिन पर मैंने कुछ थोड़ा अनुसंधान किया है। आइए सबसे पहले आज बात करते हैं, ये जो मेरे दाईं तरफ पेड़ है ये हिसार सफ़ेदा का पेड़ है और जो मेरे बाईं तरफ पेड़ है ये मेरा जो है इलाहाबादी सफ़ेदा का पेड़ है। ये जो पेड़ है ये भी इलाहाबादी सफ़ेदा का है। इसकी उम्र इनसे करीब दुगनी है, लेकिन मैं इन दोनों पौधों में जो एक ही उम्र के हैं आज ये अंतर समझाऊंगा कि दोनों में मुख्यतः क्या अंतर है। बड़े ध्यान से सुनिए, और दोनों के फल लगने में क्या अंतर है, फल में क्या अंतर है, ये मैं सब आपको बताऊंगा आज। किसान साथियों, सबसे पहले शुरू करते हैं हिसार सफ़ेदा से। Hisar safeda Hisar agriculture university द्वारा बनाई गई प्रजाति है जो कि हरियाणा और पंजाब में बहुत प्रचलित है। मेरे कुछ मित्र हैं हिसार में, तो उन्होंने मुझे कहा त्यागी जी आप अपनी एक वैरायटी और बढ़ाइए हिसार सफ़ेदा, और उसका ये फल हुआ कि इस बार मेरे सबसे अधिक पेड़ हिसार सफ़ेदा के बिके हैं। ये हिसार सफ़ेदा का पेड़ मैंने दिसंबर 2020 में लगाया था। आ, हाँ, दिसंबर 2020 में लगाया था मैंने। अब देखिए इसको पहचान, दोनों में सबसे पहले पहचान कैसे करेंगे, बड़े ध्यान से देखना है। इसका ये पत्ता देखिए, जो ये पत्ता होगा बहुत चौड़ा होगा, बिल्कुल इससे चौड़ा पत्ता बहुत कम मिलेगा आपको, बर्फ़ खान में मिल सकता है या जी विलास में मिलेगा। लेकिन इसकी ये खासियत है, ये आगे से थोड़ा सा गोल होगा। ये देखिए, ये जो है ना, किसी भी पत्ते को पकड़िए, ये देखिए ये गोल होगा, थोड़ा सा ये गोल होगा और थोड़ा इस तरह से भी मुड़ा हुआ होगा। लेकिन इसमें किसी भी पत्ते में देखिए जो ये कर्व है ना, ये ये अगर ध्यान से देखो तो एक ही कर्व ऐसा मिलेगा आपको, सिर्फ एक मिलेगा, यहाँ पे होगा, यहाँ पे होगा, इससे ज़्यादा नहीं होंगे। और पत्ता बहुत बड़ा होगा, जैसे देखिए सभी पत्तों को देख लीजिए ध्यान से, ये देखिए कि एक ही कर्व मिलेगा इस तरह से, ये थोड़ा सा कहीं से झुका हुआ या अंदर को इस प्रकार होगा। ये ये जो पहचान है ये मुख्यतः इसका जो है ना इलाहाबादी सफ़ेदा से इसकी क्रॉस की गई है, तो ये जो इसका थोड़ा सा अंदर को मुड़ना है इस तरह का, ये इलाहाबादी सफ़ेदा की जेनेटिक जो है एक तरह से गुण है उसका। लेकिन पत्ता बहुत बड़ा है। ये तो हुई इसकी बात। अब आइए हम इलाहाबादी सफ़ेदे के पत्ते देखते हैं।
ये जो पेड़ है
ये इलाहाबादी सफ़ेदा का पेड़ है। अब इसमें थोड़ा सा आप डिफरेंस देखिए, Hisar safeda के पत्ते थोड़े अधिक गहरे हैं। और ये जो इलाहाबादी सफ़ेदा है, देखिए पहली जो मैंने बताई थी ये भी इसी तरह से मुड़ा हुआ है, जो इनकी जेनेटिक ही है ये वाला। लेकिन इसका ये जो आगे का हिस्सा है गोल तो है, लेकिन इतना गोल नहीं है और इसकी पत्ती इतनी चौड़ी नहीं है जितनी उसकी। यह दो इसके पत्तों को देखकर मुख्य अंतर समझ में आते हैं। पत्ता इतना चौड़ा नहीं है, इतने गहरे रंग का नहीं है। ये वाला जो पोर्शन है ये थोड़ी देखिए इसमें ये लहर सी आ जाती है इस तरह की जो मैंने बताई है, ये आती है इसमें। इसमें उसमें एक है, इसमें दो से तीन तक मिल सकती हैं आपको, एक दो तीन, ये तीन मिल सकती हैं। लेकिन आगे से इतना चौड़ा नहीं है और ये जो टोटल चौड़ाई है इसकी ये उतनी नहीं है जितनी हिसार सफेदा की है। हिसार सफेदा का बिल्कुल अलग पता, देखते ही आप पहचानना शुरू कर देते हैं कि हाँ ये हिसार सफेदा का पत्ते देखकर बात है।
तो हुई इसकी।
दोनों लगभग आप इस पौधे को देखिए और उस पौधे को देखिए, दोनों में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है ऊंचाई का। थोड़ा सा पत्ते का इसका बड़े पेड़ का भी देखते हैं। ये देखिए, ये <clears throat> लगभग ढाई वर्ष का, ढाई से तीन वर्ष का पेड़ है। इसमें भी यही है, पत्ता इतना चौड़ा नहीं है, आगे से उतना गोल नहीं है, हल्का सा गोल है। अगर जब मैं आपको श्वेता का दिखाऊंगा तो आपको पहचान आ जाएगी इसकी। ये गोल तो है पर उतना गोल नहीं है, इतना चौड़ा नहीं है आगे से जितना हिसार सफेदा का है। लेकिन ये जो लट है ना, ये कम से कम एक अवश्य मिलेगी इसमें। ये देखिए इस तरह से, जैसे ये देखिए इस पत्ते को, ये यहाँ से इस तरह से घूम गया, ऐसे घूमता रहता है। कोई भी पत्ता ले लीजिए, इसमें ये जर, जरूर होगी इसमें करने के लिए। किसान साथियों, ये तो हुई पत्ता देखकर बात। अब हम इनके फल को देखते हैं कि किस पर कितने फल और किस प्रकार आते हैं। किसान साथियों, ये छोटे पेड़ हैं, इनकी मैंने मई में कटिंग की थी। तो ये देखिए इस पर ये दो फल यहाँ पर हैं और यहाँ पर तीन फल हैं, ये दो इकट्ठे हैं और नीचे भी इस पर फल हैं। ये देखिए दो दो फल हैं इस पर, आप और देखिए। और वहाँ पर शायद एक फल गिर गया, देखिए इसमें गुच्छों में फल आते हैं, एक दो तीन, एक दो तीन, इसी प्रकार इस पर फल लगे हुए हैं। शुरू में जो देखोगे थोड़ा सा लंबा सा है इसका, नीचे से कम है, जैसे बल्ब के आकार का होता है, ऊपर से मोटा है, बहुत सुंदर फल है। लेकिन जो छोटे हैं ये थोड़े, जो छोटे वाले हैं कमज़ोर रहते हैं, मैं अक्सर इनको तोड़ देता हूँ इस तरह से। और जो ये फल है, ये फल आपका जब बड़ा होगा तब मैं दिखाऊंगा कि इसका फल हिसार सफ़ेदा से लगभग डेढ़ गुना तक होता है।
मैंने इसका लगभग आधी किलो से अधिक लिया है। ये भी देखिए, इस फल को देखिए, ये तीनों आए हैं इसमें, तो मैं इनको तोड़ देता हूँ। इससे फल जो है ना, ये बहुत अच्छा फल होगा। जितने मोटे वजन कुल तीनों का होगा, इतना एक का होगा। अब आइए हम Hisar safeda पर देखें। आप ये देखोगे कि इसमें ये फल हैं, देखिए फिर वही है यहाँ पर, इसमें तीन गुच्छों में। लेकिन सबसे अजीब बात जो मुझे लगी, एक ही जगह पर जितनी भी टहनी है, एक दो तीन चार, चार में से तीन टहनियों पर इसके फल लगे हुए हैं। दो और दो चार, पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, करीब बारह फल हैं इस पर। आप देखिए ये डेढ़ साल का और कितनी टहनियों पर है। आप ये देखिए इसको ध्यान से, ये देखिए कितने फल लगे हुए हैं। लेकिन अगर आप छोटी बागवानी करते हैं तो अगर इनको तोड़ देंगे इस तरह से तो आपके बहुत सुंदर फल आएंगे। और इनको, इनके जो है उसमें घिसने का भी एक दूसरे से रगड़ खाकर वो भी कोई समस्या नहीं आएगी। अब आइए देखते हैं इनके आकार की बात। ये देखिए, ये चिकना है बिल्कुल, ये चिकना फल है एकदम से, आप देखोगे इसको। और जो मेरा वो है क्या नाम है, इलाहाबादी सफ़ेदा है, उसको एक बार फिर देखिए ध्यान से। ये देखिए, ये भी लगभग उसी तरह का है, लेकिन इसमें छोटे में ये थोड़ी सी उठी उठी ये गांठें सी हैं। ये देखिए, ये लाइन उठी उठी है, लंबाई थोड़ी ज़्यादा है इस समय, चूंकि फल बड़ा होगा। इस लंबाई का अर्थ है कि ये फल Hisar safeda से बड़ा होगा। और इसी प्रकार इसको देखिए कि ये बड़ा सुंदर है इसके मुकाबले, उतना लंबा नहीं है। अगर उतना लंबा नहीं है इस अवस्था में, दोनों पर एक ही समय फूल और फल आए थे, तो ये इतना बड़ा नहीं होगा। ये लगभग 300 ग्राम तक का फल हो जाता है, 250 से 300 ग्राम अक्सर होता है, और वो आपका 500 ग्राम तक भी जा सकता है फल जो है। लगभग 400 450 ग्राम का मैंने लिया है फल। अब आती है इनकी स्वाद की बात। इस समय फल नहीं है, जब फल आएंगे इसके मैं नवंबर में एक बार दोनों के फल आपके सामने पेड़ से तोड़ूंगा, इन्हीं दोनों पेड़ों से तोड़ूंगा, उन्हें काट कर दिखाऊंगा और खा कर भी दिखाऊंगा। किसान साथियों, ये थी आज एक मेरी छोटी सी प्रस्तुति Illahabadi safeda वर्सेस Hisar safeda. दोनों में क्या अंतर है और क्या है। जब फ्रूट पूरा आएगा तो फ्रूट में किसी के भी कोई कमी नहीं है। हमारी ओर जो उत्तर भारत है, इसमें इलाहाबादी सफ़ेदा बहुत पसंद किया जाता है और ये कई नाम से जाना जाता है। कुछ कहते हैं ये फ़र्रुखाबादी है, कुछ कहते हैं सपरी है, लेकिन सपरी के पत्ते इससे अलग होते हैं और फ़र्रुखाबादी केवल इलाहाबादी सफ़ेदा ही है। आपको ये वीडियो कैसे लगा और अगले वीडियो किस विषय पर आप अमरूद के देखना चाहते हैं, मुझे कमेंट कर अवश्य बताएं। इसके साथ ही विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।